Very good morning to all of you first class students. मैंने आपको लास्ट टाइम क्लोथ्स के बारे में बताया था। क्लोथ्स क्या होते हैं? क्लोथ्स क्या होते हैं? कपड़े, है ना। हमें कपड़ों की क्या ज़रूरत होती है? कपड़े हमारे लिए क्यों ज़रूरी है? कपड़े क्यों ज़रूरी होते हैं? क्योंकि वो क्या करते हैं? हमारी बॉडी को कवर करते हैं, हमारी बॉडी को ढकते हैं, हमारे शरीर को ढकते हैं, इसलिए वो हमारे लिए ज़रूरी होते हैं। अब जो कपड़े होते हैं वो अलग-अलग किस्म के होते हैं, ठीक है, जैसे वुलन क्लोथ्स, कॉटन क्लोथ्स, ठीक है, ठीक है। तो ये जो क्लोथ्स हैं, उस कॉटन क्लोथ्स ये हम कब पहनते हैं? समर में, यानी कि गर्मियों में। और जो वुलन क्लोथ्स हैं वो हम कब पहनते हैं? विंटर में, यानी कि सर्दियों में। जो ये कपड़े हैं ये क्या करते हैं? ये हमें डस्ट से, हीट से, ठीक है, कोल्ड से, इन सब चीज़ों से बचाते हैं। हमें बारिश से, जो बारिश होती है तब हम किसका इस्तेमाल करते हैं? अम्ब्रेला का, अम्ब्रेला और रेनकोट का होते हैं ना। जब बारिश होती है हम बाहर क्या लेके जाते हैं? अम्ब्रेला और या तो रेनकोट पहन के निकलेंगे, राइट। वैसे ही अलग-अलग कपड़े होते हैं, अलग-अलग किस्म के कपड़े होते हैं। जैसे आपने देखा होगा, आप स्कूल जाते हैं, आप स्कूल क्या करते हैं? यूनिफॉर्म पहन के जाते हैं, वो आपके अलग कपड़े होते हैं, वो एक यूनिफॉर्म है आपकी। और वैसे ही यूनिफॉर्म्स बहुत सारे, जैसे डॉक्टर हो गए, उनकी भी क्या होती है, एक यूनिफॉर्म होती है, है ना। देखिए अलग-अलग काइंड्स, अलग-अलग तरीके के, अलग-अलग किस्म के क्या आ गए, कपड़े आ गए, है ना। जैसे पुलिस मैन होती है उनकी यूनिफॉर्म होती है, ठीक है, नर्स की अपनी यूनिफॉर्म होती है, सोल्जर की अपनी यूनिफॉर्म होती है, ठीक है। वैसे ही जो ये कपड़े हैं ये हमें मिलते कहाँ से हैं? ये हमें किससे मिलते हैं? ये हमें मिलते हैं प्लांट से और एनिमल से। जो हमारी जो वूल है वो हमें किससे मिलती है? शीप से। और जो हमारा कॉटन है वो हमें किससे मिलता है? प्लांट से, ठीक है। यहाँ पे प्लांट और एनिमल दोनों इस्तेमाल हुए। प्लांट से हमें क्या मिल गया? कॉटन मिल गया। और जो हमें वूल है वो किससे मिली? शीप से, है ना, ठीक है। वैसे ही एक सिल्क का कपड़ा होता है, शाइनिंग सा एक सिल्क, सिल्क का कपड़ा होता है। वो जो कपड़ा है वो किससे हमें मिलता है? वो हमें मिलता है सिल्क वॉर्म से। मलबेरी के, जो मलबेरी यानी कि शहतूत का जो पेड़ होता है, ये एक फ्रूट है, ये इसके पेड़ पे ये कीड़ा होता है, ठीक है। हमें इससे क्या मिलता है? इससे हमें सिल्क मिलती है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि हमारे लिए कपड़े क्या हैं, ज़रूरी हैं, वो हमारी बॉडी को कवर करते हैं और अलग-अलग किस्म के कपड़े होते हैं, वो हमें प्रोटेक्ट करते हैं डस्ट से, ठीक है। हमें क्या करना चाहिए? हमें अपने जो कपड़े हैं उनको अच्छे से संभाल के रखना चाहिए, हमें कपड़ों को गंदा नहीं करना चाहिए, ओके।
यहाँ पे हमें आज कुछ ब्लैंक्स दिए गए हैं, हम क्या करेंगे, उन ब्लैंक्स को फिल करेंगे। Fill in the blanks with the words given below. हमारे पास यहाँ पे कुछ ब्लैंक्स हैं, हमें उनको यहाँ पे वर्ड्स भी दिए गए हैं, हमें क्या क्या करना है, इन ब्लैंक्स में उनको फिल करना है। फर्स्ट है cotton cloth save us from. Cotton clothes हमें किससे बचाता है? वुलन, हीट, स्मार्ट, रेन। किससे बचाता है हमें कॉटन क्लोथ्स? हम किससे बचाते हैं हमें? हीट, गर्मी से, क्योंकि वो कपड़े क्या होते हैं, ठंडे होते हैं, है ना, इसलिए वो हमें किससे बचाते हैं, गर्मी से। तो क्या आएगा, cotton cloth save us from heat. वो हमें किससे बचाते हैं, हीट से, गर्मी से। फिर उसके बाद है we wear dash clothes in winter. हम विंटर में कैसे कपड़े पहनते हैं? गर्म कपड़े पहनते हैं। गर्म कपड़ों को हम क्या बोलते हैं, वुलन क्लोथ्स। तो यहाँ क्या आएगा, woollen, W double O double L E N, woollen. We wear woollen clothes in winter. फिर है we use an umbrella in dash. हम अम्ब्रेला को कहाँ इस्तेमाल करते हैं, कब इस्तेमाल करते हैं हम? जब बारिश होती है, है ना, तो हम क्या लिखेंगे, we use an umbrella in rain. हम कब इस्तेमाल करते हैं अम्ब्रेला का? जब बारिश होती है, R A I N, rain. अब है neat and clean clothes make us, जो अगर हम साफ कपड़े पहनेंगे तो साफ कपड़े हमें क्या बनाते हैं, स्मार्ट। तो क्या आएगा, neat and clean clothes make us smart. हम यहाँ लिखेंगे smart, S M A R T, smart. First sentence है cotton clothes save us from heat. Second है we wear woollen clothes in winter. Third है we use an umbrella in rain. Fourth है neat and clean clothes make us smart. Thank you and have a nice day.